एलो एवरिवन स्वागत है आप सभी का हमारे एवर्ण ग्राफिस ऐनलाइन स्वागत है आज का एक ट्यूटोरियल एक डिमांडिंग वीडियो है मेरा रिक्वेस्ट होगा सभी व्यूवर्स से जो भी वीडियो देख रहे हैं वीडियो को complete देखिए तब ही आप इसके बारे में सीख पाएंगे समझ पाएंगे एक बार फिस से request करना चाहूंगा अभी तक जिनों ने मेरे YouTube चैनल को subscribe नहीं किये हैं प्लीज चैनल को subscribe कर दीजिए जिससे कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करता हूं उसका notification सबसे पहले आपको मिलता रहे हैं ज़्यादा समय ना यहाँ पर वेश करते हुए यहाँ वीडियो स्टार्ट करेंगे चलिए वीडियो के तरफ परते हैं और वीडियो स्टार्ट करते हैं लेट्स बिगिन स्टार्टिट तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने पहले आपको बता दिया है इंटोडक्शन में आज का यह डिमांडिंग वीडियो है तो आज का यह वीडियो है जिससे अगर आपको टेक्स में 3D एफेक्ट अगर देना हो तो वो आप एफेक्ट कैसे देंगे उसके बारे में आज का एक टुटोरियल लाया हूँ तो कंप्लिट टुटोरियल आज का उसी के बारे में होने वाली है अभी यहां हमें वीडियो स्टार्ट करूँगा जिसी कि आपको टेक्स में एफेक्ट देना सबसे पहले हम टेक्स को टाइप कर लेंगे यहां से देखे हैं में इसकरां से टेक्स को टाइप कर लिया है और एक चीज़ इसमें ध्यान देखना होता है यदि आप कोई भी चीज़ को अगर इफेक्ट में कनवर्ड करना चाहते हैं तो उस चीज़ के लिए सबसे पहले आपका कर्सिव लेटर होना जरूरी है जो कि अमारे ग्राफिक लैंग्वेज में उसको हम कैलिवरी फॉन्ट गोलते हैं तो वो चीज़ आपको द्यान में रखना है तो यहां से देखिए अभी यह मैंने इसको अपसड़ किया है अब इसको शॉटकट टीकनिक है शिल्प प्रेस करते हुए एफ प्रेस करेंगे तो यहां पर डिक्टी टाइटल प्रेस आ जाता है और यहां से इस तरह से इसको आप कन्वर्ड कर सकते हैं इसको select करते हुए हम इस box को यहां से इसका center इसके बाद में friends यहां से अगर आपको लगता है जो आपको बेहतर font आपको लगता है वो font आप यहां इस्तेमाल कर सकते हैं तो start के लिए friends यहां पर brush script font है इसका मैं इस्तेमाल करूँगा और सबसे पहले देखें यहां पर जो हमने background दिया हुआ है background के लिए box जो हमने यहां पर ready किया है इसको मैं color दूँगा और यह जो हमारा text है इसको मैं कोई एक color दूँगा इसके बाद भी friends इसको हम select करते हुए यहां से हमारे control option में जाएंगे यहां से देखें हमारा जो की outside यहां पर selected है इसके बारे मैं आपको फिर से एक बार बता रहा हूँ अगर आपको counter option अगर आपको ओपन करना चाहते हैं तो उसके लिए control F9 प्रेस करना है तो यहां पर देखिए एक option होता है outside यहां पर select करना है और यहां से आपको apply कर देना है तो देके इसको white की outline आ चुकी है और इसका एक हम duplicate करेंगे duplicate में यहां पर यहां इसको black देंगे या जो आपको ठीक लगी green ठीक लगे तो आप green भी दे सकते हो तो यहां 3D effect के लिए यहां पर आपको ध्यान देनी की ज़रूरत है तो इसको हम select करेंगे और friends देखें यहां से इस option में आने के बाद में यहां पर हमें blend option यहां से select करना है और ज़सको drag करते हुए इस तरह से इसमें इस तरह से मच कर देना है उसी तरह से अगर इसका आप red color रखते हो रेड कलर भी होनी के बाद भी यहां से यह जो white है यहां से white में आपको select करना है यदि आप red में red अगर आप match करेंगे तो और एक चीज आपको ध्यान में रखना है यदि आप इसको को effect देना चाहते हैं तो सबसे पहले जो आपका उपर का part है उसको आपको page up रखना है अब यहां से हमें effect देनी के लिए color हम चिंद करेंगी कोई भी color यहां से अगर आप देना चाहते हैं blue मेंने लिया green लिया कोई भी तो यहां से हमारा blend option यहां से select हो चुका है अब यहां से white तो देखे print इस तरह से और इस तरह से adjust करने के लिए इस तरह से आप अब देखे print से यहां पर हमारा यही पर चुका है अगर आप इसको color change करना चाहते हैं तो अगर आप इसका blue color करेंगे तो complete यहां पर पूरा इसके ratio में यह सारा का सारा यहां पर change होता है इस तरह से और इसी प्रकार से यदि आप इसको अगर पॉपी करना चाहते है तो सबसे पहले इसको control C आसे control V करेंगे अब हम यहां इसका font change करेंगी यहां पर font कमें जो ठीक लगे हो और हम font ले सकते हैं यहां पर switch हमने font लिया इसके बाद में इसको हम थोड़ा सा अब friends सबसे पहले में आपको यहां पर बताऊंगा इसमें बेतनी effect देने के लिए यहां पर इस तरह से box बना लेंगे और यहां object में जाएंगे और object में यहां से जाने के बाद में यहां से place inside करेंगे और इसको अंदर side इसको हम इस तरह से adjust करेंगे अब देखे friends हमारा जो उपर का जो हमारा text का color है वो हमने dark दिया हुआ है अब यहां पर हम इसको light color देखेंगे और यहां से देखेंगे यहां से अब हमें इसी option में रहते हुए यहां पर हमें transparency यह से लिख करना है तो अभी friends देख सकते हैं कि इतना बेतरी निकरते हैं यहां पर आपको सामने अब friends अगर आपको लगता है अभी इसमें कुछ get up कम लग रहा है तो इसके लिए आपको फिस से counter में यहां से white outline देना तो देखेंगे और इसके अलावा यदि आपको कुछ और effect देना चाहते हैं तो इसके लिए drop shadow का इसके अंदर या इसको आप चाहे तो 3D effect आप दे सकते हैं वो भी आपको अच्छा लगेगा बट 3D के देने के लिए यहां पर यहोना जिबनी नहीं है यह रटा देना है और इसका color यहां से आपको कुछ अलब रखना है अब friends यहां से हम इसको blend करेंगे इसको तहां से तो देखे इस तरह से और इसको इस तरह से adjust कर सकते हैं तो देखे पहले के मुकाबले यह हमारा कितना get up और अगर आप चाहें इसको separate करने के लिए यहां से object में जाएंगे यहां से break blend फिर इसका color आप यहां से change कर सकते हैं जो आपको ठीक लगे इस तरह से light color और इसमें भी option होते हैं, ungroup option होते हैं इसमें भी ungroup कर सकते हैं और friends इसी प्रकार से एक और effect का मयाँ पर knowledge आपको देने वाला हूँ जैसे की यहां पर यह हमारा matter तयार है और इसको हमें अभी effect देना है तो यहां पर इसके लिए vertical point यहां के हमें select करना होगा अभी friends इसका हम को एक light color देंगे अभी just इसको हम select करेंगे और यहां पर देखिए यहां से एक option होता है block shadow just यहां से यदि आपको shadow अगर आप देना चाहते हैं तो shadow देने के लिए सबसे बेतरीन तरीका होता है एक दम कम समय में आप इस तरह से इसका shadow बना सकते हैं जो भी आपको ठीक लगे इस तरह से आप text का color आप रख सकते हैं So friends आज के tutorial में बस इतना ही उम्मिद करता हूँ आज के tutorial से आपने बहुत कुछ सीखा होगा So thanks for watching friends मिलते हैं next video में बंदे मात्रम जैहिं have a nice day